हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। दोस्तों अभी आपने Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। UPSSSC नर्स भर्ती 2021 दोस्तों anm भर्ती के लिए बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है। 9212 पदों पर जो भर्ती आ रही है इसके बारे में दोस्तों बहुत ही बड़ी ऑफिशियली अपडेट निकल के आ रही है। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि anm की भर्ती जो है किस दिन आएगी। साथ ही दोस्तों जो आप लोगों का पेट का एग्जाम हुआ है, बिल्कुल दोस्तों जो पेट का एग्जाम हुआ है इसका रिजल्ट कब आएगा इसकी जानकारी देने वाले हैं। और आपको बता दें दोस्तों जो आप लोगों का एग्जाम जो है नवंबर में होने वाला था, अभी आप लोगों का जो anm का एग्ज़ाम है नवंबर में नहीं होगा। कैलेंडर के अनुसार दोस्तों यहाँ पे एग्ज़ाम करवाया जा रहा है, लेकिन थोड़ा सा डिले होगा, इसकी भी जानकारी आप सभी लोगों को इस वीडियो में देने वाले हैं। तो अगर आप लोग दोस्तों anm की भर्ती का वेट कर रहे हो और पेट का जो यहाँ पे रिजल्ट है इसका वेट कर रहे हो, थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे वेट करिए, पूरा वीडियो देखिए, आपको जो है इस वीडियो में ही सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले देखिए हम आपको लेके चलते हैं ऑफिशियली वेबसाइट पर। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करता हूं वीडियो को स्किप मत करना, आपको ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दी जाएगी। साथ ही मैं आपको नोटिस भी दिखाऊंगा। सबसे पहले हम बात करेंगे कैलेंडर के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों कैलेंडर निकाला गया था, आप लोग देख सकते हो मार्च 2022 तक जो भी यहाँ पे एग्जाम जो है UPSSSC कराने वाला है उसका यहाँ पे कैलेंडर 24 जुलाई 2021 को उन्होंने जारी कर दिया है, आप लोग देख सकते हैं। और इसमें दोस्तों कैलेंडर में आप लोग देखिए तो ये नीचे आप लोग देखिए छः सौ बहत्तर पदों पर यह भर्ती निकाली गई थी 2019 में लोअर का। आप लोग देख सकते हैं सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा चयन आयोग प्रतियोगात्मक परीक्षा 2019 की मुख्य परीक्षा जो है छः सौ बहत्तर पदों पर जो 2019 में लोअर की यहाँ पे निकाली गई थी उसका अक्टूबर में एग्जाम होगा। तो दोस्तों 21 अक्टूबर को इसका एग्जाम है और इसका एडमिट कार्ड भी आ चुका है। तो दोस्तों जो यहाँ पे आयोग है बिल्कुल कैलेंडर के अनुसार जो है यहाँ पे एग्जाम करवा रही है। अभी यहाँ पे एग्जाम डेट भी मेंशन हो चुकी है और देखिए यहाँ पे दोस्तों एडमिट कार्ड भी आ चुका है। विज्ञापन संख्या आप लोग देख सकती हो zero one oblique two twenty nineteen है ना। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा भी। उससे पहले दोस्तों आपको बता दें जो आप लोगों का पेट का रिजल्ट है दोस्तों बता दें तो फाइनल रिजल्ट आ चुका है, फाइनल रिजल्ट आ चुका है। सभी के जो यहाँ पे सेकंड शिफ्ट है उनके जो है दो नंबर यहाँ पे बढ़ाए गए हैं। तो आप लोगों का जो पेट का एग्ज़ाम हुआ था, अगर आप लोगों का जो पेट का एग्ज़ाम हुआ था सेकंड शिफ्ट में हुआ था, जो कि अगस्त में ही एग्ज़ाम हुआ था, 24 अगस्त को इसका एग्ज़ाम हुआ था। और इसमें आ, अगर हम बात करें दोस्तों 24 अगस्त को जो एग्ज़ाम हुआ था, अगर आप लोगों ने सेकंड शिफ्ट में एग्ज़ाम दिया तो आपके दो नंबर बढ़े हैं। तो जैसा कि दोस्तों फाइनल रिजल्ट यहाँ पे आ चुका है, अभी इसका डायरेक्ट रिजल्ट आएगा। तो दोस्तों रिजल्ट क्या आएगा आप लोगों को बता दें, इकतीस अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर या फिर दीपावली से हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आ जाएगा।
ये दोस्तों लखनऊ से बहुत ही बड़ी सूचना निकल के आ रही है, बिल्कुल आप लोग विश्वास करिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। दीपावली से पहले हंड्रेड एंड टेन परसेंट, एक सौ एक परसेंट आप लोगों का रिजल्ट जो है डिक्लेयर हो जाएगा। लेकिन अभी आप लोग जो है इकतीस अक्टूबर तक वेट करिए। अक्टूबर में जो है नाइन्टी परसेंट चांस है, अगर अक्टूबर में आपका रिजल्ट नहीं आएगा तो दीपावली से पहले हंड्रेड परसेंट आपका रिजल्ट आएगा। दोस्तों बता दें, देखिए जो यहाँ पे यूपी ट्रिपल एस सी है एग्जाम कंडक्ट करवा रही है, छः सौ बहत्तर पदों पर देखिए भर्ती निकाली गई थी 2019 में। और इसका जो एग्जाम है दोस्तों बता दें तो 21 अक्टूबर को होगा, दो पालियों में एग्जाम है। और ये दोस्तों 16 अक्टूबर को एडमिट कार्ड जारी किया गया है। और ये दोस्तों लखनऊ में एग्जाम हो रहा है। इसमें अगर हम बात करें तो लखनऊ में ही सिर्फ एग्जाम हो रहा है। और आप लोगों का जो यहाँ पे अगर हम कैलेंडर देखें, कैलेंडर के अनुसार अगर हम बात करें तो जो आप लोगों की इन्फॉर्मेशन दी गई है anm के बारे में, क्योंकि मैं आपको सब कुछ प्रूफ दिखा रहा हूं और आपको इन्फॉर्मेशन जो है रियल दिए जा रहे हैं। नंबर यहाँ पे देखिए, ये नंबर सिक्स देखिए, प्रारंभिक पात्रता परीक्षा 2021 के परिणाम के उपरांत, यहाँ पे बोला बोला जा रहा है कि जो पेट है, पेट के परिणाम, पेट के रिजल्ट के उपरांत जो है विज्ञापन प्रकाशित किया जाएगा। तो पेट 2021 के अंतर्गत जो है यहाँ पे जो anm है और जो इसके अलावा और भी पोजीशन है, इनकी जो मुख्य परीक्षा होगी, डायरेक्ट मुख्य परीक्षा होगी दोस्तों, इसका कोई प्री एग्जाम नहीं होगा, क्योंकि आप लोगों का पहले से ही पेट एग्जाम हो चुका है। अभी डायरेक्ट जो है आप लोगों का मेंस एग्जाम होगा anm के लिए। तो इसका दोस्तों 9212 पदों पर यह भर्ती आ रही है, क्योंकि यहाँ पे देखिए कैलेंडर में भी दोस्तों पब्लिश कर दी गई है, 9212 पदों पर यह भर्ती आ रही है, जिसका एग्जाम नवंबर में होने वाला था। लेकिन दोस्तों अभी नवंबर में आप लोगों का एग्जाम नहीं होगा, क्योंकि बता दें तो ये डिले हो चुका है। दोस्तों डिले का रीज़न क्या है आपको बता दें, जो यहाँ पे पेट है इसमें जो रिजल्ट है इसकी वजह से दोस्तों डिले हो रहा है। UPSSSSC PET की वजह से जो है यहाँ पे आपकी भर्ती डिले हो रही है। और हम सबसे पहले बात करेंगे आप लोगों का जो भर्ती दोस्तों नवंबर में आएगा, बिल्कुल अक्टूबर में बहुत ही कम चांस है, मात्र 10% चांस है कि अक्टूबर में भर्ती आ जाए, क्योंकि आज है 17 अक्टूबर और अभी दोस्तों भर्ती के बहुत ही कम चांस है। लेकिन हाँ, यहाँ पे जो anm की वैकेंसी की जो डिटेल्स है, anm की जो वैकेंसी की डिटेल्स है, अलग-अलग यहाँ पे संस्थान और जो भी यहाँ पे यूनिट है वे लोग जो है यूपी ट्रिपल एस सी को जो उनके यहाँ वैकेंसी की डिटेल्स है anm की, वे यहाँ पे भेज रहे हैं। टोटल 9212 पदों पर यह भर्ती आएगी। अभी दोस्तों नवंबर में यह भर्ती आने वाली है। दीपावली से पहले दोस्तों आप लोगों का पेट का रिजल्ट आएगा और जैसे ही पेट का रिजल्ट आने आ जाएगा, पेट के रिजल्ट के बाद ही आप लोगों का anm का भर्ती के लिए नोटिफिकेशन आएगी। और अभी आप लोगों का एग्जाम दिसंबर में होने वाला है, 15 से लेकर 20 दिसंबर इसके बीच में ही या इसके प्लस माइनस एक या दो दिन डिफरेंस होगा। आप लोगों का जो यहाँ पे anm भर्ती है, anm मेंस एग्जाम होगा, ये दोस्तों आप लोगों का भी दिसंबर में एग्जाम होगा। कैलेंडर में बोला जा रहा है कि नवंबर में होगा, लेकिन बहुत ही कम चांस है कि नवंबर में होगा, क्योंकि अभी दोस्तों भर्ती नहीं आई है।
जब तक आप लोगों का पेट का रिजल्ट नहीं आएगा, भर्ती नहीं आएगी। पेट के रिजल्ट के बाद ही दोस्तों भर्ती आएगी। तो नवंबर में जो है आप लोगों का लगभग दीपावली तक जो है पेट का रिजल्ट आ जाएगा और नवंबर में ही anm की जो है यहाँ पे भर्ती आएगी। और फिर दोस्तों दिसंबर में आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। तो 100% दिसंबर में एग्जाम होगा। लेखपाल का भी यहाँ पे दिसंबर में एग्जाम होगा और जो यूपीएसआई है इसका भी दोस्तों दिसंबर में ही एग्जाम यहाँ पे होने वाला है। तो 110% दोस्तों आप लोगों का एग्जाम होगा। सबसे पहले बात करें तो आप लोग बहुत सारे कमेंट्स कर रहे थे कि सर पेट का रिजल्ट कब आएगा, तो मैंने आपको इस वीडियो में कवर कर लिया है कि anm यहाँ पे जो anm के लिए जो कि यहाँ पे, पेट का एग्जाम हुआ था anm के लिए, उसका जो रिजल्ट है दीपावली से पहले आएगी या फिर आप लोग 31 अक्टूबर वेट करिए या फिर दीपावली तक वेट करिए, 110% रिजल्ट आएगी। इसके बाद नंबर टू, बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर क्या यह भर्ती नहीं आएगी। मैं आपको बता रहा हूँ गारंटी के साथ दोस्तों, भ-, भर्ती 100% आएगी। फिर भर्ती क्लियर हो या ना हो, लेकिन भर्ती anm की जो है 100% आएगी। लेकिन हाँ, आप लोगों का एग्जाम जो है दिसंबर में होगा, रिजल्ट में भले थोड़ा सा वेट लगे, लेकिन भर्ती जो है आपकी ज़रूर आएगी और एग्ज़ाम जो है आपका ज़रूर होगा, क्योंकि दोस्तों चुनाव है, आपका एग्ज़ाम होगा 100%। तो तैयारी करिए। अगर आप लोग सिलेबस की वीडियो चाहते हो, UPSSSC ANM का जो एक्सपेक्टेड सिलेबस है, बिल्कुल दोस्तों एक्सपेक्टेड सिलेबस जो है, अगर आप लोग इसकी वीडियो चाहते हो नीचे कमेंट कर दो, और अगर आप लोग दोस्तों तैयारी करना चाहते हो तो भी नीचे कमेंट कर दो। और दोस्तों कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, नीचे आप लोग जल्दी से कमेंट कर दो। हमने आपको इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। तो thank you दोस्तों, कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।